हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ कुनम बिष्ट अगुना की पहाड़ें और आप सब भी का स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल हमारे यूट्यूब चैनल पहाड़े कुनम है फ्रेंट्स लास्ट वीडियो जो था मेरा उसमें मैंने आपसे बच्चों के फ्यूचर के बारे में बात की थी और साथ ही कुछ चीज़े की थी उनके इंटेलिजेंट होने को लेगे और आपसे यह वादा भी किया था कि मैं वो कैटेगरीज मैंने कैसे बाती हुई है मैं आज मैं उन कैटेगरीज मैं सबसे पहली कैटेगरी की बात करने वाली हुँ वो है फिजिकल इंटेलिजेंट होना तो आप में देखा होगा कई बार लोग जो है अपने बच्चों की बहुत शिकायत लगाते हैं कि इसकी टीचर से जो है हर पीटिया में शिकायत आती है कि बच्चों को मारता है बच्चों से लड़ता है यह क्लास में एक जगह पर बिल्कुल भी नहीं बैठता है और बिल्कुल यही शिकायत कई बार पैरेंट्स जो है अपनी सहलियों से अपने फ्रेंड से भी करते हैं कि देखे मेरा चूटा वाला जो बेटा है वो बहुत ही श अगर आपके बच्चे की ऐसी शिकायत आती है तो आप टेंशन ना लीजिए आप खुश हो जाईए क्योंकि आपका बच्चे जो है वो बहुत ही एनर्जेटिक है क्योंकि बच्चे का फिजिकली इंटेलिजेंट होना और एनर्जी का बिल्कुल सीधा सीधा संबंध है तो वो हाइडरोपावर बनता है यानि की उसे बिजली भी बनती है और साथ में उसे पवंचक्की बी चल सकती है हमारे जो घट होते हैं घरात जिने कहते हैं उतराखंड में वो भी आपने देखा होगा पानी के फोर्स से ही चला जाते हैं यानिकि एनर्जी का सही तरही से उसको useful बनाया जा रहा है तो friends, अगर आपका बच्चा इस तरह के से शतानी कर रहा है, तो उसके अंदर एक warrior वैसे ही जन्म ले चुका है वो एक as a warrior इस दुनिया मा आया है आप उस warrior को जो है किस तरफ ले जा सकते हैं ये आपके उपटिमेंट करता है तो अगर आपके बच्चे में इस तरह के लख्षण है की वो कभी बैड़ता नहीं है और शतानी करता रहता है चीजों कि थो पोड़ करता रहता है कभी इधर चरता है, कभी उधर चरता है और इसी तरիके की जो है आपके बच्चे के अंदर लक्षन दिखाई दे रहे हैं तो तुरंथ उसको पास के ही किसी इंस्टिटूट में दाखिला दिलवाईए और जो है उसके एनर्जी का को ट्रांस्फॉर्म कर दीजिए because transformation is very important in life okay transformation नहीं होता है तो चीजे वेस्ट हो जाती है तो वेस्टेज होने से बचाईए अपने बच्चे की एनर्जी का उसे सही तरफ लगाईए he can be an athlete he can be anything he can be which is related to energy वो आर्मी में एक बहुत अच्छी ओदे पर हो सकता है आर्मी में जो है इसी तरह के जजबे की ज़रुवत पड़ती है कि आप हमेशे आगे से जाकर जो लडाई में हिस्सा ले सके तो यह ना हो कि लडाई में किसी को फालतों में मार धाड के अपने धाड करे इससे जो है अपने बच्चे की इसी लक्षन को पहचानना है अगर यह लक्षन आपके बच्चे में है ना तो वो फिजिकल इंटेलिजेंट है और बहुत ही इंटेलिजेंट है आप उसके इंटेलिजेंट होने की शिकायत मत करते रहे उस तरफ एक स्टप आगे बढ़ाई कदम और पहुंचा दीजे उसके एनर्जी को उस लेवल तक जहां पर उस एनर्जी की बहुत जरूरत है तो friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये tips पसंद आया होगी और आप अपने बच्चे की शिकायत करने से बचेंगे आज की वीडियो के लिए इतना ही अगली केटिगरी जो है आपके सामने लेकर मैं चल्दी आओंगी तब तक, thank you and bye, जय देखोने, जय अपत्राखान